इसका सिक्स क्वेश्चन कर रहे हैं। In a regular hexagon A B C D E F prove that A B plus A C plus A D plus A E plus A F is equal to three A D के बराबर होगा। हमें पता है हम वेक्टर में अगर काम करते हैं तो हमें जो एरो दिया है उसकी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग काम करना है। तो यहाँ क्या दिया है, ए से बी, तो वेक्टर का डायरेक्शन क्या होगा, ए से बी, फिर ए से सी, मीन्स हमें क्या करना है, ए से सी को मिलाएँगे और ये डायरेक्शन दे देंगे। फिर क्या दिया है, ए डी, यानी कि ए से डी को ज्वाइंट करेंगे और ये डायरेक्शन दे देंगे। फिर कहा है ए से ई, हम क्या करेंगे, ये डायरेक्शन दे, ये मिलें, मिलाएँगे और इसको डायरेक्शन देंगे। फिर कहा है ए से एफ, ठीक है, ए से एफ ये डायरेक्शन दी, और थ्री ए डी, ये आपको क्या दिखाना है, थ्री ए डी के इक्वल दिखाना है, ठीक है। यानी कि ए बी ये हमें डायरेक्शन कंप्लीट कर ली। अब यहाँ से हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। यहाँ हमें पता है यहाँ ए वन ए डी तो पहले से ही है। इन चार टर्मों को हमें क्या करना है, टू ए डी में चेंज करके लेकर आना है, क्योंकि राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या है, थ्री ए डी है, ठीक है। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में वन ए डी तो है, टू ए डी चेंज करेंगे। तो मैंने ए बी और ए ई को इकट्ठा कर लिया और ए सी और ए एफ को एक पेयर में ऐड कर लिया और ए डी को एज it is लिख दिया, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, ए डी की ए बी की जगह मैंने क्या कर दिया, ई डी चेंज कर दिया, क्योंकि मेरे को पता है इनकी अगर डायरेक्शन देंगे तो ये डायरेक्शन होंगी हमारी, ठीक है, ये डायरेक्शन हो जाएँगी। या फिर हमें पता है दोनों की डायरेक्शन क्या दे सकते हैं, सेम। अब क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन फिक्स नहीं थी हमारे पास, तो हमने अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग इसकी डायरेक्शन को फिक्स करना है। तो ए से बी था, तो इसकी ई, ए से ई से डी को हम क्या कर सकते हैं, ये डायरेक्शन दे सकते हैं। जबकि रेगुलर हेक्सागन में क्या होती है, साइड क्या होती है, अपोजिट साइड आर इक्वल. तो एक वेक्टर इक्वल तब हो सकता है जब डायरेक्शन सेम होगी। तो हमने इसको डायरेक्शन ये दिया, तो ये दिया, तो ई डी की जगह मैंने क्या चेंज, ए बी की जगह क्या चेंज कर दिया, ई डी। इसी तरह से ए सी, ए सी को एज इट इज रखा और ए एफ की जगह क्या रख दिया, सी डी, क्योंकि यहाँ पे मैंने बता दिया कि क्यों रखा है, ठीक है। अब यहाँ से इसको देखें तो एक ट्रायंगल लेते हैं ए ई डी, ए ई और डी ये लेते हैं। तो ए ई डी में ये देखो ये दोनों डायरेक्शन सेम है और ये अलग है, तो इन दोनों डायरेक्शन का sum A E plus E D, A E plus E D किसके बराबर होगा, ए डी के बराबर होगा। और दूसरी triangle A C D, ए सी डी में अगर इन दोनों की डायरेक्शन सेम है तो ये क्या हो जाएगी, ए डी, यानी कि ट्रायंगल लॉ के द्वारा, ट्रायंगल लॉ जो होता है हमारे पास उसके द्वारा हमारे पास इन दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है, तो ये क्या होगा, इक्वल टू में ए डी। ये आ गया A C plus C D. तो ए सी प्लस सी डी की जगह ए डी रख सकते हैं और ए ई प्लस ई डी की जगह क्या रख सकते हैं, ए डी। तो इसकी जगह ए डी आ गया, इसकी जगह भी क्या आ गया, A D. By equation first second third से टू ए डी यहाँ से मिला और एक वन ए डी पहले से था, तो आंसर क्या हो गया हमारा, थ्री ए डी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन पे बात करते हैं। क्या कह रहा है, in a regular hexagon A B C D E F prove that आपको ए बी, ठीक है, ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ई और ई से एफ और एफ से ए। हमें पता है यहाँ थोड़ा सा डायग्राम अच्छे से नहीं बना है, but opposite side are equal and क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं, बराबर होती हैं, लेकिन वेक्टर में होने के लिए तीन कंडीशन होती हैं। क्या होती है, डायरेक्शन भी सेम होना चाहिए। तो यहाँ से देखो मैं क्या लिख सकता हूँ, ए बी, ए बी को एज इट इज रखा, ठीक है, प्लस बी सी को मैंने क्या रखा, एज इट इज रखा, और सी डी को एज इट इज रखा। ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। अब देखो ए बी और क्या है, ई डी, दोनों सेम है, है ना, लेकिन क्या है, डायरेक्शन अलग है। तो मैं क्या रख सकता हूं, डी ई की जगह क्या रख सकता हूं, नेगेटिव ए बी रख सकता हूं। ठीक है, इसकी जगह मैंने क्या रख दिया, नेगेटिव ए बी, क्योंकि वेक्टर तो इक्वल है लेकिन डायरेक्शन में ही क्या है, अपोजिट है, तो डायरेक्शन मैंने नेगेटिव करके आंसर लिख दिया। अब ई एफ, ई एफ है मेरे को पता है बी सी के बराबर होता है, लेकिन डायरेक्शन अलग है, तो मैं क्या रख सकता हूँ, इसको नेगेटिव बी सी रख सकता हूँ। ठीक है, और मेरे को पता है इन दोनों की वैल्यू भी क्या है, सेम है, लेकिन डायरेक्शन अलग होने के कारण मैं इसको क्या रख सकता हूँ, एफ ए को क्या रख सकता हूँ, नेगेटिव सी डी। ठीक है, यहाँ पे हम इसका क्योंकि करके जवाब दे देंगे, क्या A B is equal to क्या होता है, negative, negative A B is equal to क्या होगा, डी ई। ठीक है, इसी तरह से क्या हो जाएगा, B C, negative B C is equal to कितना हो जाएगा, ई एफ। ठीक है, और तीसरा और लिख देंगे। इस तरह से हमने देखा ए बी और ए बी से कैंसिल आउट, बी सी से बी सी और सी डी से सी डी, और आंसर क्या मिला, जीरो। यही तो हमें क्या करना था, राइट हैंड साइड में प्रूव करना था। ये हमारा क्या हो गया, question number seven. Question number eight में क्या करा है, prove that the sum of all vector draw from the centre of a regular octagon, यानी कि आठ साइडों से घिरी हुई आकृति है और रेगुलर बोला है, रेगुलर बोला है तो सभी साइड क्या है, इक्वल। इस डायग्राम की सभी साइडें क्या हैं, बराबर हैं। तो कह रहा है कि सेंटर से, सेंटर से जो क्या होगा, रेगुलर ऑक्टागन के वर्टिसेस पे जो मिलेंगे, यानी कि यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ये वर्टिसेस मिला रखे हैं, ये कह रहा है इनका सम क्या है, जीरो। यानी कि हमें क्या प्रूव करना है, O A plus O B plus O C plus O D plus O E plus O F plus O G plus O H is equal to क्या शो करना है, जीरो शो करना है। ठीक है, पिछले क्वेश्चन की तरह हम यहाँ से देखते हैं, हमें पता है यहाँ पे कितनी वैल्यू है, one two three four five six seven eight. ठीक है, वहां सिक्स थी, यहाँ एट है, क्योंकि यहाँ ऑक्टागन है वहां हेक्सागन था। अब पहली फोर साइड को तो आप क्या रख दो, एज it is, यानी कि क्या लिख सकते हैं, O A plus O B plus O C plus O D. O E, अब ये देखता हूं ओ ई, ओ ई और ओ ए दोनों क्या हैं, सेम है, बट सिर्फ क्या चेंज है, डायरेक्शन का। तो मैं यहाँ क्या कर दूंगा, नेगेटिव, डायरेक्शन के कारण नेगेटिव, और ओ ई की जगह क्या रख सकता हूं मैं, नेगेटिव ओ ए रख सकता हूं। ठीक है, इसी तरह से ओ एफ की जगह क्या रख सकता हूं, ओ एफ की जगह क्या रख सकता हूं, ओ बी नेगेटिव, और ओ जी की जगह क्या रख सकता हूं मैं, नेगेटिव ओ सी, और किसकी जगह, ओ एच की जगह क्या रख सकता हूं, नेगेटिव ओ डी। ठीक है, अब इसको देखें तो आपस में ये क्या हो गए, कैंसिल आउट हो गए, तो आंसर क्या है, जीरो। यही हमें क्या करना था, शो करना था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, if D is the middle point of side B C of a triangle A B C. एक ट्रेंगल है हमारे पास ए बी सी, उसकी जो बी सी साइड है, डी है उसका मिड पॉइंट। ठीक है, जैसे ये ट्रेंगल ले ली हमने ए बी सी डी, तो बी सी का ये पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है, यानी कि सी डी और क्या है बी सी ना sorry D E D B, दोनों क्या दिए हैं बराबर अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट। और ये बात प्रूव चाहता है क्या, A B plus A C is equal to two A D. तो जो हमें डायरेक्शन मिली है उसके अकॉर्डिंग वैल्यू रखेंगे ए बी, तो ए से बी को ये डायरेक्शन दिया, ए सी, ए से सी को ये डायरेक्शन दिया, ए डी तो ए डी को डायरेक्शन दिया। अब ये जो दो डायरेक्शन है हमने अपने अकॉर्डिंग ड्रॉ कर दी, यानी कि एक सी से डी वेक्टर की डायरेक्शन ये दे दी और बी से डी की डायरेक्शन ये दे दी। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, in triangle A B D, A B D ये वाले ट्रेंगल लेते हैं। इसमें हमें पता है इन दो वेक्टर की क्या है, सेम डायरेक्शन है, तो ट्रेंगल लॉ के द्वारा इसका सम और इसका सम किसके बराबर होगा, ए डी के बराबर। तो A B plus B D is equal to A D कर दिया हमने। इसी तरह से अब सेकंड इस ट्रेंगल को लेते हैं, इस ट्रेंगल में इन दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है, और ये क्या है, अपोजिट। तो ट्रेंगल लॉ के द्वारा A C plus C D किसके बराबर होगा, ए डी के।
A C plus C D किसके बराबर है, ए डी के। अब दोनों इक्वेशन को अगर मैं क्या कर दूं, ऐड कर दूं, ठीक है, तो कितना मिलेगा मेरे पास, एडिंग कर देते हैं, ऐड करते हैं इनको, ऐड करेंगे तो यहाँ से ए बी का ए बी, बी डी का बी डी और ए सी का ए सी और सी डी का सी डी, लेकिन ये एक ए डी यहाँ है, एक ए डी यहाँ है, तो कितना हो गया टू ए डी। अब यहाँ से देखो बी डी और सी डी को मैंने कट कर दिया, कैंसिल आउट कर दिया। क्यों कर दिया बी डी और सी डी, क्योंकि मेरे को पता है ये मिड पॉइंट है, तो सी डी और बी डी तो लेंथ तो क्या है बराबर, लेकिन वेक्टर की डायरेक्शन क्या है, ये सी से डी है और ये बी से डी है, यानी कि बराबर दूरी है दोनों वेक्टर की, लेकिन डायरेक्शन अपोजिट है, तो हम एक वैल्यू को क्या ले सकते हैं, नेगेटिव। तो मैंने यहाँ पे सी डी को क्या लिख सकता हूँ, नेगेटिव बी डी लिख सकता था। बी डी से बी डी कैंसिल हो गया, तो यहाँ बचा ए बी और यहाँ बचा ए सी, और राइट हैंड साइड में क्या है टू ए डी। यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है, यहाँ से हम देखते हैं A B C D is a quadrilateral. A B C D क्या हमारे पास एक क्वाड्रिलेटर है, ये हमने क्वाड्रिलेटर बना लिया। Prove that B A, B A, B से ए डायरेक्शन, बी से सी डायरेक्शन, सी से डी और डी से ए डायरेक्शन, डी से A direction, to be ए हमें किसके इक्वल प्रूव करना है, टू बी ए की। तो इसका अर्थ है एक बी ए तो हमारे पास है, तो यहाँ इन तीनों टर्मों को सोल्व करके ए वन बी ए और लेके आना है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं, B A as it is, B C और सी डी को मैंने क्या कर लिया, एक पेयर में ऐड कर लिया और डी ए को अलग से लिख दिया। अगर अब मैं देखूं कि इस ट्रेंगल में, इन ट्रेंगल बी सी डी, इस ट्रेंगल में देखूं तो मेरे को पता है B C plus C D किसके बराबर होगा, D A, sorry B D के बराबर होगा। तो यही तो है हमारे पास B C plus C D, तो इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, क्योंकि क्या होना चाहिए था, इनका सम कितना होना चाहिए था, D, B D is equal to कितना होना चाहिए था, B C plus C D, यही तो होना था। इस टर्म की जगह मैंने क्या रख दिया, बी डी और A D as it is. इसी तरह से अगर अब मैं इस ट्रेंगल में देखूं, इस ट्रेंगल में देखूं तो इसका और इसका डायरेक्शन सेम है, तो क्या आएगा, बी डी और डी ए की जगह क्या रख सकते हैं, ए बी। तो यही तो है B D plus D A, इसकी जगह मैंने क्या रख दिया, इन दोनों की जगह क्या रख देंगे, बी ए रख देंगे। तो B A, one B A ये रहा और वन बी ए ये आ गया, तो कितना आ गया, टू बी ए आंसर आ गया। ये हमारा क्या आ गया, राइट हैंड साइड। ठीक है, इस तरह से ये हो गया हमारे ट्वेल्व क्वेश्चन हो गए। ठीक है, किसी भी बच्चे को ट्वेल्व क्वेश्चन तक कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताएं।